नमस्कार दोस्तों, welcome to RAMESH ACADEMY. स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आइए शुरू करते हैं आज का हम लोग अपना ये क्लास। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, आप आज से हम लोग मैथमेटिक्स के क्लास को शुरू कर रहे हैं। मैथमेटिक्स का क्लास जो होगा यह पूरी तरह से इसमें अर्थमेटिक और एडवांस सभी कॉन्सेप्ट को यहाँ पे कंप्लीट किया जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग इसके सिलेबस को देख लेते हैं कि इसके अंतर्गत हम लोग कौन-कौन से चैप्टर को पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं हम लोग इसके सिलेबस को। तो सबसे पहले जो हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे वह चैप्टर होगा हमारा, हमारा परसेंटेज, यानी कि प्रतिशत को हम लोग पढ़ेंगे, क्योंकि यह सबसे बेसिक बेसिक टॉपिक है। इसका जो है सभी चैप्टर में कहीं ना कहीं इसका यूज होगा। मतलब कि अगर हम लोग परसेंटेज पढ़ लेते हैं तो प्रॉफिट एंड लॉस का जो कॉन्सेप्ट होता है वह परसेंटेज से ही मिलता जुलता है, और इसके बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो है वह प्रॉफिट एंड लॉस में यूज होते हैं, यानी कि लाभ, लाभ और हानि। यानी कि हमारा सेकेंड चैप्टर होगा वह प्रॉफिट एंड लॉस, यानी कि लाभ एंड लाभ और हानि होगा। यह जो हम लोग आज ये मैथमेटिक्स के क्लास को शुरू कर रहे हैं, यह पूरी तरह से सभी सब मतलब कि एग्जाम के लिए जितने भी वन डे एग्जाम होते हैं, खासकर एसएससी से रिलेटेड जितने भी एग्जाम होते हैं उनके लिए काफ़ी कारगर सिद्ध होगा। और साथ साथ में आपको रेलवे के जितने भी एग्जाम होते हैं उसके लिए भी, यूपीएससी सीडीएस का एग्जाम होता है उसके लिए भी, और यूपीएससी का सीसेट का एग्जाम होता है उसके लिए भी यह काफ़ी कारगर होगा। तो तीसरा नंबर चैप्टर जो है वह कंपाउंड इंटरेस्ट होगा, यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज, जिसे हम लोग पढ़ेंगे। इसमें भी जो है परसेंटेज का ही कंसेप्ट यूज होता है। चौथे नंबर का जो कंसेप्ट होगा वह हमारा होगा सिंपल इंटरेस्ट, यानी कि साधारण ब्याज। इसके अंतर्गत हम लोग जो है साधारण ब्याज पढ़ेंगे चौथे नंबर के टॉपिक, जिसमें भी परसेंटेज का काफ़ी यूज होता है। यानी कि परसेंटेज एक ऐसा टॉपिक है जिसका use profit and loss, compound interest, simple interest में भी होता है। साथ साथ में रेशियो एंड प्रोपोर्शन में भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट का यूज जो होता है वह परसेंटेज का होता है, इसलिए रेशियो एंड प्रोपोर्शन जो है पांचवें नंबर पे पढ़ेंगे। यह भी एक बेसिक ही चैप्टर है जिसका यूज जो है आगे आने वाले सभी चैप्टर में होगा, यानी कि अनुपात और समानुपात को हम लोग पांचवें नंबर पे पढ़ेंगे। फिर उसके बाद में नेक्स्ट जो चैप्टर होगा वह हमारा होगा मिक्सचर एंड एलिगेशन, यानी कि आपका मिश्रण से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन होता है इसके अंतर्गत हम लोग पढ़ेंगे। सातवें नंबर में जो है पार्टनरशिप यानी कि साझेदारी चैप्टर को पढ़ेंगे। फिर उसके बाद में आठवें नंबर पे जो चैप्टर होगा वह हमारा होगा एवरेज। एवरेज मतलब औसत। औसत जो चैप्टर होगा वह हमारा आठवां नंबर का चैप्टर होगा। फिर उसके बाद में नौवें नंबर का जो चैप्टर होगा वह हमारा एज, यानी कि आयु संबंधित प्रश्न जो है काफ़ी पूछे जाते हैं। आपका रेलवे के एग्जाम में तो बहुत हर एक शिफ्ट में एक दो क्वेश्चन एनटीपीसी में देखने को मिले थे। तो आप अपने दोस्तों के साथ यह क्लास को शेयर कर दीजिए। दसवें नंबर का जो चैप्टर होगा वह टाइम एंड वर्क होगा, यानी कि समय और कार्य। ग्यारह नंबर का जो चैप्टर होगा वर्क एंड वेजेज, यानी कि कार्य और जैसे मान लीजिए कि कोई भी मजदूर काम कर रहे हैं उनका कितना वेजेज होगा, इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हो सकते हैं वे सभी हम लोग वर्क एंड वेजेज के अंतर्गत पढ़ेंगे। फिर बारह नंबर जो चैप्टर होगा वह हमारा पाइप एंड सिस्टर्न होगा, यह इसे हम लोग पढ़ेंगे, यानी कि नल और टंकी। तेरह नंबर का जो चैप्टर होगा वह होगा टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस, यानी कि समय, कार्य और दूरी, इस चैप्टर को पढ़ेंगे। फिर उसके बाद में चौदह नंबर का जो चैप्टर होगा वह होगा हमारा boat stream, boat and stream, इसे हम लोग पढ़ेंगे, नाव और धारा, यह हमारा चैप्टर होगा। यह भी जो है वह टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस से रिलेटेड है, इसमें जो है वह रेशियो एंड प्रोपोर्शन का जो है हमारा कॉन्सेप्ट यूज होता है। फिर उसके बाद में ट्रेन, ट्रेन जो पढ़ेंगे वह टाइम स्पीड डिस्टेंस से ही रिलेटेड है, यानी कि रेलगाड़ी, रेलगाड़ी, इससे जो है रेलवे में काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो उसके बाद में सोलह नंबर जो टॉपिक होगा वह होगा हमारा डाटा इंटरप्रिटेशन। डाटा इंटरप्रिटेशन में जो है वह सभी चैप्टर का कुछ ना कुछ कंसेप्ट यूज होता है। तो इस तरह से हम लोग यह सोलह टॉपिक होगा अर्थमेटिक का, इसे हम लोग जितना जल्दी हो सकता है उतना जल्दी हम लोग इस पूरे चैप्टर को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। मेरा टारगेट है कि थर्टी डेज के अंदर अंदर में जो है वह सभी कॉन्सेप्ट को कंप्लीट कर देना है। और यह कॉन्सेप्ट जो होगा वह बेसिक से लेकर हाई तक होगा, यानी कि जीरो लेवल से लेकर हाई लेवल तक जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं कॉन्सेप्ट पॉइंट ऑफ व्यू से, वे सभी हम लोग यहाँ पे कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। साथ साथ में उसके बाद में जो होगा चैप्टर वाइज जो भी एसएससी से रिलेटेड, सबसे पहले SSC CGL, CHSL, SSC GD, MTS और सीपीओ, ये सारे के क्वेश्चन जो है चैप्टर वाइज हम लोग यहाँ पे करेंगे। फिर उसके बाद में जो है यूपीएससी, सीडीएस और आपका सीसेट के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वे सभी यहाँ पे हम लोग कंप्लीट करेंगे। और साथ साथ में आपका railway group D, NTPC से जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं अभी तक वो सभी हम लोग कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। फिर उसके बाद में अभी जो हाल ही में आंसर की रिलीज हुआ है एनटीपीसी का, उससे भी रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं वो सभी हम लोग यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। उसके बाद में जो भी आप एग्जाम के लिए बोलिएगा वन डे एग्जाम के लिए, वो सभी यहाँ पे हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सोल्व करा देंगे। अब हम लोग देख लेते हैं एडवांस टॉपिक। एडवांस टॉपिक के अंतर्गत जो है कौन कौन से टॉपिक आते हैं इसे हम लोग देख लेते हैं। तो सबसे पहला जो टॉपिक है एडवांस में वह है आपका ज्योमेट्री टॉपिक है, यानी कि ज्यामिति हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे। फिर उसके बाद में आपका है दूसरे नंबर पर टॉपिक है मेंसुरेशन, यानी कि ज्योमेट्री पढ़ने के बाद में जो है हम लोग यहाँ पे ज्योमेट्री पढ़ने के बाद में हम लोग क्या करेंगे, मेंसुरेशन यानी कि क्षेत्रमिति को पढ़ लेंगे। उसके बाद में है आपका अलजेब्रा, अलजेब्रा यानी कि बीजगणित हम लोग यहाँ पे पढ़ लेंगे। फिर उसके बाद में चौथे नंबर का टॉपिक है वो हमारा है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम लोग पढ़ लेंगे। फिर उसके बाद में आपका है ट्रिजोमेट्री, यानी कि पांचवें नंबर का जो टॉपिक है वह हमारा है ट्रिजोमेट्री। ट्रिजोमेट्री टॉपिक को हम लोग पढ़ लेंगे, यानी कि त्रिकोणमिति, त्रिकोणमिति कॉन्सेप्ट को हम लोग पढ़ लेंगे। फिर छठे छठे नंबर का टॉपिक है हाइट एंड डिस्टेंस, यानी कि इसमें जो है ट्रिजोमेट्री का ही कॉन्सेप्ट यूज होता है, तो इसे हम लोग पढ़ेंगे, यानी कि ज्योमेट्री और मेंसुरेशन एक साथ हम लोग पढ़ने की कोशिश करेंगे। फिर उसके बाद में अलजेब्रा और क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक साथ पढ़ने की कोशिश करेंगे। फिर ट्रिजोमेट्री, हाइट एंड डिस्टेंस और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री एक साथ पढ़ने की कोशिश करेंगे। उसके बाद में है नंबर सिस्टम, यानी कि संख्या पद्धति, इसे हम लोग पढ़ेंगे। फिर उसके बाद में एलसीएम एचसीएफ यानी कि लघुत्तम समापवर्त और महात्तम समापवर्त, इसे हम लोग पढ़ेंगे, क्योंकि एल एलसीएम एचसीएफ का कॉन्सेप्ट जो है नंबर सिस्टम में भी यूज होता है और नंबर सिस्टम का बहुत सारा कॉन्सेप्ट एलसीएम में एचसीएफ में भी यूज होता है, तो इसे हम लोग पढ़ेंगे। दसवें नंबर पे जो होगा वो हमारा कैलकुलेशन एंड सिंप्लीफिकेशन होगा, इससे भी क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम में एक दो क्वेश्चन रहते हैं। ग्यारह नंबर में जो है सर्ड्स एंड इंडिसेज यानी कि घातांक और करणी, और बारह नंबर पे है स्टैटिक्स यानी कि संख्यांकी। यह जो है एसएससी में तो उतना नहीं पूछा जाता है, कभी कभी कभार एक या दो क्वेश्चन बहुत सारे शिफ्ट में, यानी कि यदि तीस शिफ्ट में एग्जाम होगा तो एक में कहीं देखने को मिल जाता है, लेकिन रेलवे के एग्जाम में हर एक शिफ्ट में एक या दो क्वेश्चन दिया रहता है, तो इसलिए हम लोग स्टैटिक्स को भी पढ़ लेंगे। तेरह नंबर का जो टॉपिक होगा वह परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन होगा, और चौदह नंबर का हो जाएगा वह प्रोबेबिलिटी होगा। तो इस तरह से हमारा पूरा एडवांस टॉपिक भी कंप्लीट हो जाएगा। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं कि हम लोगों को आखिर मैथमेटिक्स पढ़ना कैसे है। तो यहाँ पे देख लेते हैं मैथमेटिक्स हम लोग को पढ़ना कैसे है, ये हम लोग देख लेते हैं। इसके पहले हम लोग देख लेते हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जैसे ही हमारा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, पहले अर्थमेटिक और एडवांस, तो उसके बाद में हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को करेंगे। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में 2011 से लेकर 2021 तक जितने भी एग्जाम हुए हैं एसएससी के, वे सभी हम लोग क्वेश्चन चैप्टर वाइज और आपका एग्जाम वाइज हम लोग करने की कोशिश करेंगे। यानी कि करने की कोशिश क्या करेंगे, सभी हम लोग करेंगे ही करेंगे। आप लोग क्या कीजिएगा कि जैसे ही अर्थमेटिक का कोई भी टॉपिक कंप्लीट होगा तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने की कोशिश कीजिएगा। हालांकि मैं उसके सभी क्वेश्चन को तो सोल्व कराऊंगा ही, यदि आप लोग अपने से भी प्रैक्टिस कीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो सबसे पहले कौन कौन से एग्जाम हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे, तो सबसे पहले हम लोग SSC CGL के ही करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम लोग करेंगे railway NTPC का, चूंकि इसका एग्जाम जो है आने वाला है, तो सबसे पहले railway NTPC का करेंगे। उसके बाद में railway group d के क्वेश्चन को हम लोग कर लेंगे। उसके बाद में है SSC CGL को करेंगे, चूंकि सीजीएल का एग्जाम भी आपका मेन का एग्जाम होने वाला है। उसके बाद में प्री का एग्जाम होगा नेक्स्ट ईयर में। फिर SSC CHSL का होगा, फिर SSC CPO का हम लोग करेंगे, SSC MTS का करेंगे, SSC GD का करेंगे। यानी कि एसएससी में जितने भी एग्जाम में यदि मैथ पूछे जाते हैं तो वहाँ पे ये कारगर होगा, वहाँ पे हम लोग 2011 से लेकर 21 के सभी क्वेश्चन को हम लोग कर लेंगे। फिर एनटीपीसी ग्रुप डी के क्वेश्चन को करेंगे रेलवे का, और रेलवे एएलपी में भी मैथ पूछा जाता है, वहाँ पे भी क्वेश्चन जो पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में उसे भी हम लोग कर लेंगे। फिर उसके बाद में यूपीएससी सीसेट का एक एग्जाम होता है हर एक ईयर में, तो उसमें भी हर एक शिफ्ट में कम से कम 20 से 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैथ के, तो वहाँ उसे भी हम लोग कर लेंगे। और जितने भी अदर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं उसे भी यहाँ पे सोल्व करने की कोशिश करेंगे। साथ साथ में स्टेट एग्जाम बहुत सारे होते हैं एसएससी से रिलेटेड, यानी कि बिहार एसएससी हुआ या और भी हरियाणा एसएससी हुआ, पंजाब एसएससी हुआ, तो उसमें भी जो भी मैथ के क्वेश्चन पूछे गए हैं उसे भी हम लोग यहाँ पे सोल्व करने की कोशिश करेंगे। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। आज आज हम लोग ये सिलेबस डिस्कस कर लिए हैं और आज ही से हम लोग शुरू कर देते हैं यह क्लास।
तो सबसे पहले देख लेते हैं कि मैथमेटिक्स को हम लोग का अप्रोच क्या होगा पढ़ने का। तो कोई भी मैथमेटिक्स या कोई भी सब्जेक्ट जो होता है उसे पढ़ने के लिए सबसे पहले क्या करना चाहिए, कैसे अप्रोच लेना चाहिए। तो सबसे पहले बेसिक विथ कंसेप्ट, यानी कि जो भी हम लोग टॉपिक पढ़ रहे हैं, जैसे मान लीजिए कि हम लोग परसेंटेज पढ़ रहे हैं तो परसेंटेज को हम लोग पूरे बेसिक से पढ़ेंगे। बेसिक से पढ़कर उसके जितने भी कॉन्सेप्ट हो सकते हैं उसे हम लोग डिस्कस कर लेंगे, उससे रिलेटेड जो भी जो भी बेसिक क्वेश्चन हो सकते हैं उसे हम लोग डिस्कस कर लेंगे, जिससे क्या होगा हमारा बेसिक फंडामेंटल बन जाएगा। क्योंकि जब बेसिक फंडामेंटल बन जाएगा तो उसके ऊपर जितने भी हार्ड क्वेश्चन है उसे हम लोग सोल्व कर सकते हैं। यदि बेसिक ही हमारा कमजोर रहेगा तो कभी भी हमारा बड़े बड़े क्वेश्चन कभी भी नहीं बन सकते हैं। तो इसीलिए सबसे पहले कोई भी चैप्टर स्टार्ट होगा वह बेसिक से, यानी कि जीरो लेवल से स्टार्ट होगा। पहले क्वेश्चन से कभी भी डिसाइड नहीं कीजिएगा कि हमारा कॉन्सेप्ट कहाँ तक जाएगा। निश्चित रूप से हम लोग जीरो लेवल से स्टार्ट करेंगे और जब जब हमारा चैप्टर कंप्लीट होगा तो आप कोई भी एग्जाम का क्वेश्चन निकालिएगा, उसके बाद में सोल्व करिएगा, निश्चित रूप से सभी एग्जाम का यानी कि कैट लेवल तक के क्वेश्चन आप बना सकते हैं। लेकिन फर्स्ट क्लास से ये डिसाइड नहीं होगा, फर्स्ट क्लास कभी भी जीरो लेवल से ही स्टार्ट होगा, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं कि उन स्टूडेंट को भी एक साथ लेके चल एक बार लेने की कोशिश कर रहे हैं जिन्हें कुछ भी नहीं आता है, एकदम अभी नया नया शुरू ही किए हैं तैयारी करना, और जिन्हें बिल्कुल भी कॉन्सेप्ट नहीं पता है वो लोग भी यहाँ पे शुरू कर सकते हैं। उसके बाद में दूसरा नंबर पे क्या होता है, कॉन्सेप्चुअल कॉन्सेप्चुअली अप्रोच, यानी कि कैसे क्वेश्चन को अप्रोच करना है। यदि हम आप बेसिक सीख लिए, उसके बाद में बेसिक के बाद में क्या होता है कि कॉन्सेप्चुअली कैसे बनाना है एग्जाम में, तो इसे इसका हम लोग अध्ययन करेंगे। फिर उसके बाद में लैंग्वेज, लैंग्वेज का मतलब ये हुआ कि एग्जाम में जो होता है क्वेश्चन एसएससी से रिलेटेड जो SSC CGL मेन के क्वेश्चन देखिएगा कि अर्थमेटिक का क्वेश्चन बहुत बड़ा बड़ा दिया रहता है, तो उसे आपको कैसे क्रैक करना है, क्योंकि एग्जाम में तो उतना टाइम नहीं रहता है, बीस से तीस सेकेंड ही टाइम रहता है, तो बीस से तीस सेकेंड में कुछ ना कुछ क्वेश्चन में जरूर दिया रहता है जिसको आप लोग पढ़ के उसको आप बीस से तीस सेकंड के अंदर में, मैक्सिमम एक मिनट के अंदर में उसे आप सोल्व कर सकते हैं। तो वह लैंग्वेज को कैसे पढ़ना है यह हम लोग तीसरे नंबर पे देखेंगे। फिर चौथे नंबर पे how to approach, यानी कि एग्जाम में आपको कैसे करना है। एग्जाम के करने करने का मतलब यह हुआ कि आपको ऑप्शन से कैसे सोल्व करना है, यूनिट डिजिट से कैसे सोल्व करना है, फिर उसके बाद में आपका डिजिटल सब मेथड से कैसे करना है, यह सब हम लोग अप्रोच अप्रोच में देखेंगे। यानी कि ये बेसिक कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्चुअली अप्रोच और लैंग्वेज पढ़ने के बाद में हम लोग जब हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ पे करेंगे तब हम लोग वहाँ पे देखेंगे कि कैसे आपको केवल क्वेश्चन देख के ही आपको कैसे टिक कर देना है। तो ये सभी करने के लिए आपको ये तीनों फंक्शन से गुजरना पड़ेगा, उसके बाद में ये आपका अप्रोच आता है। तो ये सभी कुछ जरूरी है। तो आप जो क्या कीजिएगा, एकदम बेसिक से तैयार हो जाइए। आज से सभी कोई एक, जब भी एक ये वीडियो देखिए तो आप पेन पेपर लेके बैठिए और हमारे साथ साथ बनाने का भी कोशिश कीजिए क्वेश्चन को, या वीडियो पॉज करके आप उस कॉन्सेप्ट को पूरी तरह से क्वेश्चन को बनाइए। उसके बाद में क्या कीजिए कि दोबारा जब वीडियो को देखिएगा तो दोबारा वीडियो को जो है आप पेन पेपर पे लिख पूरे तरह से कॉन्सेप्ट को लिख लीजिएगा और सारे क्वेश्चन को भी लिख लीजिएगा, उसे बना लीजिएगा, जिससे क्या होगा आप अपने हाथ से जो भी कॉपी बनाते हैं तो फिर से रिवीजन करने में काफ़ी अच्छा रहता है और वो काफ़ी याद भी हो जाता है। दूसरे का नोट्स जो देखिएगा तो वो दूसरे अपने पॉइंट ऑफ व्यू से लिखे गए लिखे गए हैं तो उसे ज़्यादा मतलब अच्छा नहीं रहता है। तो यदि आपको निश्चित रूप से सक्सेस करना है तो थोड़ा टाइम तो लगेगा, लेकिन आप अपना नोट्स अपने खुद ही बनाएं और यह वीडियो जो है दो बार, तीन बार, चार बार जितना भी देख सकते हैं देखिए, जिससे क्या होगा कि आपका कॉन्सेप्ट पूरी तरह से हो सकता है कि बहुत सारे कॉन्सेप्ट है एक बार में समझ में नहीं आए तो दूसरा बार, तीसरा बार, चौथा बार समझने की कोशिश कीजिएगा। चूँकि वीडियो तो आपके पास में पूरी तरह से आपके पास अवेलेबल रहेंगे, तो जब भी आप चाहें तब भी इस वीडियो को जहाँ भी प्रॉब्लम हो फिर से आप देख सकते हैं। और अपने दोस्तों के साथ भी इसे बताइए कि यहाँ पे मैथमेटिक्स के क्लास शुरू हो चुके हैं, पूरी तरह से ये फ्री रहेंगे और आने वाले समय में भी जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है सभी तक फ्री रहेंगे, कभी भी यह पेड नहीं होगा, पूरी तरह से आपके लिए यह डेडिकेटेड क्लास होगा। तो आइए शुरू करते हैं हम लोग परसेंटेज आज से। तो सबसे पहले परसेंटेज का मतलब समझ लेते हैं। तो परसेंटेज का मतलब हम लोग जैसे जानते हैं, परसेंटेज का मतलब होता है, इसका डिनोट करते हैं हम इस तरह से। परसेंटेज का मतलब क्या होता है, कोई भी वन बाई हंड्रेड, इसका मतलब होता है परसेंटेज, यानी कि हंड्रेड के रिस्पेक्ट में जो हम लोग बात करते हैं वही परसेंटेज का मतलब कि यह वैल्यू होता है। तो हम लोग देख लेते हैं सबसे पहले परसेंटेज को फ्रैक्शन में कैसे चेंज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए ट्वेंटी परसेंट दिया है तो परसेंटेज का वैल्यू कितना होता है वन बाई टेन, यानी कि ट्वेंटी तो दिया ही है और परसेंटेज का वैल्यू कितना है वन बाई हंड्रेड। तो जब हम परसेंटेज का वैल्यू वन बाई हंड्रेड होता है तो बीस पच्चीस कितना हो जाएगा सौ, यानी कि एक बटा पाँच हमारा आंसर हो जाएगा। उसी तरह से दूसरा नंबर क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है तीस परसेंट। हम मैंने बताया है कि परसेंटेज का वैल्यू कितना होता है वन बाई हंड्रेड, तो थर्टी इंटू कितना हो जाएगा, परसेंटेज की जगह पर हम लोग लिख दिए वन बाई हंड्रेड, तो थर्टी परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा, यानी कि हो गया आपका थ्री बाई टेन। उसके बाद में सोलह पूर्णांक दो बटा तीन दिया हुआ है, तो इसको जब हम करेंगे तो सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस दो पचास, यानी कि पचास बटा तीन, तो ये तो वैल्यू हो गया और परसेंटेज यहाँ पे दिया हुआ है। और परसेंटेज का वैल्यू हम लोग मैंने कितना बताया है तो वन बाई हंड्रेड बताया है, तो यानी कि परसेंटेज का वैल्यू हो जाएगा वन बाई हंड्रेड, तो पचास दूनी सौ हो जाएगा, यानी कि तीन दूनी छः, यानी कि सोलह पूर्णांक दो बटा तीन पर, तीन परसेंटेज का वैल्यू कितना हो जाएगा वन बाई छः हो जाएगा। उसके बाद में हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट है आपका बारह पूर्णांक एक बटा दो परसेंट, तो बारह पूर्णांक एक बटा दो परसेंट कितना हो जाएगा, बारह दूना चौबीस, एक पच्चीस बटा दो, तो पच्चीस बटा दो तो यहाँ पे दिया हुआ ही है और यहाँ पे परसेंटेज दिया हुआ है, तो परसेंटेज का वैल्यू कितना होता है, परसेंटेज का वैल्यू होता है एक बटा हंड्रेड होता है, तो यानी कि कितना हो गया पच्चीस चौका सौ, यानी कि वन बाई पच्चीस बटा दो था ना यहाँ पे, हाँ पच्चीस बटा दो था, तो चार बाई आठ वन बाई एट हो जाएगा, यानी कि पच्चीस बारह पूर्णांक एक बटा दो परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा, वन बाई एट हो जाएगा। उसके बाद में हम लोग देख लेते हैं बाईस पूर्णांक एक बटा दो परसेंट, बाईस पूर्णांक एक, बाईस दूनी चौवालीस एक पैंतालीस बटा दो परसेंट हो जाएगा, यानी कि परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा वन बाई हंड्रेड। इसको हम लोग जब हम लोग करेंगे तो पाँच नौ पैंतालीस हो जाएगा, पाँच दूनी दस, यानी कि कितना हो जाएगा आपका, यहाँ पे कितना हो जाएगा, बाईस दूनी चौवालीस एक पैंतालीस बटा दो परसेंट हो जाएगा, पाँच नवा पैंतालीस, पाँच दूनी दस, यानी कि नौ बाई कितना हो जाएगा अस्सी हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद में है सैंतीस पूर्णांक नौ बाई अस्सी कैसे हो जाएगा, बीस दूनी चालीस नौ होता है, नौ बाई चालीस हो जाएगा, यानी कि नौ बटा चालीस इसका हो जाएगा आंसर। अब सैंतीस पूर्णांक एक बटा दो परसेंट है तो सैंतीस पूर्णांक एक, सैंतीस दूनी चौहत्तर एक पचहत्तर बटा दो हो जाएगा, और यहाँ पे परसेंटेज है तो परसेंटेज का वैल्यू कितना हो जाएगा वन बाई हंड्रेड, पच्चीस तिहाई पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, यानी कि थ्री बाई एट इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोगों ने देख लिया परसेंटेज टू फ्रैक्शन के जितने भी बन सकते हैं, इसके आधार पर आप लोग जितना भी आपका होगा ऐसे ही आप लोग कोई भी परसेंटेज दिया हो तो फ्रैक्शन में आप चेंज कर सकते हैं। हमेशा याद रखना है परसेंटेज का जो वैल्यू होता है वह वन बाई हंड्रेड होता है। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है फ्रैक्शन टू परसेंटेज, अब आप लोग को चेंज करना है। जैसे हम लोगों ने मैंने बताया था परसेंटेज का वैल्यू कितना होता है, परसेंटेज का वैल्यू होता है वन बाई हंड्रेड, यही इसका मायने होता है, यानी कि परसेंटेज का मतलब कितना होता है वन बाई हंड्रेड, हमेशा ये याद रखिए। तो जैसे कितना दिया हुआ है वन बाई पाँच, वन बटा पाँच दिया है, इसको परसेंटेज में चेंज करना है। अब परसेंटेज का वैल्यू हम लोग जानते हैं वन बाई हंड्रेड होता है, तो वन बटा पाँच दिया हुआ है, हमको परसेंटेज में चेंज करना है तो हंड्रेड से गुना करेंगे, लेकिन हंड्रेड से गुना करेंगे अपने मन से थोड़े ही गुना कर देंगे, तो हंड्रेड से गुना करेंगे तो हंड्रेड से डिवाइड भी कर देंगे। तो देखिए तब ना जाके वन बटा पाँच वन बटा पाँच है, हंड्रेड हंड्रेड कर देंगे, ये तो हम लोग कर दिए, तो हंड्रेड हंड्रेड जब कटा देंगे तो वन बटा पाँच का तो वन बटा पाँच ही रहेगा। लेकिन इसमें क्या होता है वन बाई हंड्रेड, यानी कि यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन है, तो ये वन बाई हंड्रेड का मतलब कितना होता है, इसी का तो वैल्यू होता है परसेंटेज। यहाँ पे हंड्रेड है तो पाँच से हंड्रेड से गुणा करेंगे तो यानी हो गया बीस परसेंट हो गया, समझ में आया। उसी तरह से दिया हुआ है three by ten, three by ten दिया हुआ है तो हंड्रेड से डिवाइड करेंगे और हंड्रेड से ही मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये वन बाई हंड्रेड का मतलब कितना हो गया, परसेंटेज हो गया। अब दस नहीं दस से करेंगे नहीं तो दस से जीरो एक जीरो से एक जीरो कट गया तो कितना हो गया तीन बटा दस का मतलब तीस परसेंट, तीन दहा के तीस परसेंट हो गया। तो अभी तक सब कोई बता रहा था जब परसेंटेज में चेंज करना है तो वन बटा पाँच है, वन बटा पाँच को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए। अरे भाई हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड से डिवाइड भी तो करेंगे, यानी कि वन बाई हंड्रेड का मतलब होता है परसेंटेज। और डायरेक्ट हम लोग क्या सीखे हैं अभी तक, या हमारे स्कूल में जो भी टीचर क्या बताया है मैथ के टीचर, सौ से गुना कर दीजिए परसेंटेज हो जाएगा। तो सौ से गुना क्या करेंगे भाई, सौ से गुना करेंगे तो सौ से डिवाइड भी करेंगे, और वन बाई हंड्रेड का मतलब क्या होता है, परसेंटेज होता है। उसके बाद में इसी तरह से यहाँ पे दिया हुआ है दो बटा पाँच इंटू हंड्रेड बाई हंड्रेड करेंगे तो यहाँ पे वन बाई हंड्रेड का मतलब कितना होता है, परसेंटेज होता है। ये हो जाएगा पाँच दूनी दस, यानी कि बीस दूनी चालीस परसेंट हो जाएगा। उसी तरह तीन बटा सात दिया हुआ है, तीन बटा सात इंटू हंड्रेड करेंगे, हंड्रेड से डिवाइड भी करेंगे तो वन बाई हंड्रेड का मतलब तो परसेंटेज होता है। अब देखिए तीन सौ बाई सात हो गया। मान लीजिए तीन सौ बाई सात किसी को नहीं आ रहा है तो इसको क्या कीजिए, डिवाइड कर दीजिए सात में तीन सौ से, तो करेंगे तो कितना हो जाएगा, सात चौका अट्ठाईस हो जाएगा। कितना हो जाएगा यहाँ पे, दस में से आठ गया दो हो गया, फिर उसके बाद में कितना हो जाएगा, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह जब करेंगे तो कितना हो जाएगा, दस में से चार गया छः हो जाएगा। तो इस तरह से कितना हो जाएगा, बयालीस पूर्णांक छः बटा सात प्रतिशत हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे तो परसेंटेज है, मतलब बयालीस पूर्णांक छः बटा सात प्रतिशत इसका आंसर हो जाएगा। और ये हमेशा याद रखिएगा, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं भागफल बोलते हैं, भागफल बोलते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं भाज्य बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, इसको हम लोग भाग भाजक बोलते हैं। और इसको क्या बोलते हैं, रिमाइंडर यानी कि शेषफल बोलते हैं। फिर से देख लीजिए, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, भागफल बोलते हैं, क्वोशेंट जिसको बोलते हैं। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, भाज्य यानी कि डिवाइजर, डिविडेंड इसको बोलते हैं। और इसको क्या बोलते हैं, भाजक, यानी कि इस सेवन को भाजक बोलेंगे यानी कि डिवाइजर, और इसको बोलेंगे रिमाइंडर यानी कि शेष। शेषफल जो होता है हमेशा जो होता है वह भाजक से छोटा ही होता है, यानी कि ये जो होगा वह हमेशा छोटा होगा इससे, हमेशा याद रखिएगा। यदि छोटा नहीं होगा तो इसको फिर से आपको डिवाइड करके इसको छोटा करना पड़ेगा। अब पाँच बटा आठ को देख लेते हैं, तो पाँच बटा आठ दिया हुआ है। अब हंड्रेड से डिवाइड और हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, इंटू वन तो यहाँ पे रहेगा ही। वन बाई हंड्रेड का मतलब क्या होता है, परसेंटेज होता है, और आठ से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, चार दूनी आठ और पच्चीस चौका सौ, यानी कि पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस हो जाएगा, यानी कि एक सौ पच्चीस बटा दो परसेंट हो गया। और एक सौ पच्चीस बटा दो को जब हम लोग करेंगे तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा आपका बासठ पूर्णांक एक बटा दो परसेंटेज हो जाएगा। इस तरह से हम लोगों ने देख लिया ये। अब हम लोग देखते हैं next some important facts. Some important facts का मतलब ये है कि जैसे कि हम लोगों ने अभी अभी देखा परसेंटेज टू फ्रैक्शन को, यानी कि वन बटा फाइव का वैल्यू वन बटा पाँच से यहाँ पे जैसे हम लोगों ने देखा ना वन बटा पाँच को हम लोग यहाँ पे सौ से मल्टीप्लाई किए और सौ से डिवाइड किए, तो इसमें तो बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है। तो ये, ये कुछ वैल्यू जो है हमें याद करना पड़ेगा। हालांकि आप लोग अभी याद मत कीजिएगा, इसे आप लोग डेली डेली देखते चलिए, निश्चित रूप से आने वाले टाइम में आपको पूरी तरह से याद हो जाएंगे। आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है अभी। अभी क्या कीजिए, आप लोग अपने कॉपी पे एक बार इसको लिख लिख लीजिए और फिर उसके बाद में क्या कीजिए, वीडियो को एक से दो बार देख लीजिए, उसी तरह से छोड़ दीजिए। फिर नेक्स्ट एग्जाम में नेक्स्ट जब क्लास होगा या अगला क्लास जब भी होगा उसके पहले एक वीडियो एक बार और से इस वीडियो को देख लीजिए, जिससे क्या होगा जितने भी परसेंटेज है वो आपके माइंड में आ जाएगा और परसेंटेज खत्म होते होते ये सारे वैल्यू जो है आपको याद हो जाएंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं वन बटा टू का वैल्यू। तो वन बटा टू का जो वैल्यू होता है वह फिफ्टी परसेंट होता है। उसके बाद में वन बटा थ्री का वैल्यू जो होता है वह कितना होता है, थर्टी थ्री पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट हो जाता है। यदि आपको दिक्कत है तो इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके आप देख सकते हैं। वन बटा फोर का वैल्यू जो होता है वह पच्चीस परसेंट होता है। उसके बाद में वन बटा फाइव का वैल्यू जो होता है वह बीस परसेंट होता है। वन बटा सिक्स का वैल्यू कितना होता है, वन बटा सिक्स का वैल्यू होता है सिक्सटीन पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट होता है। उसके बाद में है वन बटा सेवन का वैल्यू कितना होता है, तो वन बटा सेवन का जो वैल्यू होता है वह होता है फोर्टीन पूर्णांक दो बटा सेवन परसेंट होता है। उसके बाद में वन बटा एट का वैल्यू कितना होता है, तो वन बटा एट का वैल्यू जो होता है वह होता है आपका बारह पूर्णांक एक बटा दो परसेंट होता है। उसके बाद में वन बटा नौ का वैल्यू कितना होता है, वन बटा नौ का वैल्यू होता है ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ परसेंट होता है। उसी तरह से वन बटा दस का वैल्यू कितना होता है, तो वन बटा दस का जो वैल्यू होता है वह दस परसेंट होता है। उसके बाद में जो है वन बटा ग्यारह का वैल्यू कितना होता है, तो वन बटा ग्यारह का जो वैल्यू होता है नाइन पूर्णांक एक बटा ग्यारह परसेंट होता है। उसी तरह से है वन बटा बारह का वैल्यू कितना होता है, तो वन बटा बारह का जो वैल्यू होता है वह आठ पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट होता है। उसी तरह से वन बटा तेरह का वैल्यू कितना होता है, तो वन बटा तेरह का जो वैल्यू होता है वह होता है सात पूर्णांक नौ बटा तेरह परसेंट होता है। वन बटा चौदह का वैल्यू कितना होता है, तो वन बटा चौदह का वैल्यू होता है सात पूर्णांक एक बटा सात प्रतिशत होता है। उसी तरह से वन बटा पंद्रह का वैल्यू कितना होता है, तो छः पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट होता है। उसी तरह से आपका जो है वन बटा सोलह का वैल्यू कितना होता है, छः पूर्णांक एक बटा चार प्रतिशत होता है। यदि आपको किसी में भी दिक्कत है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके हंड्रेड से डिवाइड करके आप देख लीजिए, सबका वैल्यू इतना ही आएगा। तो इसे आप लोग को याद नहीं करना है अभी, इसे आप लोग को इसी तरह से एक बार देख लेना है, फिर उसके बाद में आपको नोट्स बना लेना है। नोट्स बनाने के बाद में फिर से वीडियो को देख लेना है, बस इतना ही करना है। और इसी तरह से करते करते दो चार क्लास में आपको ये पूरी तरह से याद ही हो जाएगा। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है फाइंड द परसेंटेज वैल्यू, यानी आपको निकालना क्या है, परसेंटेज वैल्यू निकालना है। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है तीन बटा चार, तो तीन बटा हम लोगों ने क्या पढ़ा है, एक बटा चार को पढ़े हैं। एक बटा चार का वैल्यू कितना है, पच्चीस परसेंट होता है। तो देखिए एक बटा चार है, यहाँ पे तीन बटा चार है, यानी कि ये इससे ये तीन गुना है। जब तीन गुना है तो ये पच्चीस परसेंट है, तो इसका ही पच्चीस परसेंट का तीन गुना हो जाएगा, यानी कि पच्चीस परसेंट का तीन गुना कितना हो जाएगा, पचहत्तर परसेंट, यानी कि तीन बटा चार का वैल्यू कितना हो जाएगा, पचहत्तर परसेंट। अब उसके बाद में दो बटा पाँच दिया हुआ है, तो हम लोगों ने एक बटा पाँच को पढ़ा है। एक बटा पाँच का मतलब कितना होता है, एक बटा पाँच का मतलब होता है बीस परसेंट, ठीक है। तो बीस परसेंट पढ़ा है तो यहाँ पे दो बटा पाँच ही है, यानी कि एक बटा पाँच है, यहाँ पे दो बटा पाँच है, ये दुगुना है तो बीस परसेंट यहाँ पे है तो ये भी दुगुना हो जाएगा, यानी कि चालीस परसेंट हो जाएगा, ठीक है।
उसी तरह से यहाँ पे तीन बटा पाँच दिया हुआ है, तीन बटा पाँच का मतलब क्या है, एक बटा पाँच का वैल्यू बीस परसेंट है, तो दो तीन बटा पाँच का मतलब कितना हो जाएगा, बीस तीन साठ, यानी कि साठ परसेंट हो जाएगा। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है आपका फोर बटा पाँच बटा नौ प्रतिशत, यानी कि हम लोग तो जानते हैं एक बटा नौ को जानते हैं, तो एक बटा नौ का वैल्यू कितना होता है, तो एक बटा नौ का वैल्यू होता है ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ परसेंट होता है। तो देखिए ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ है, तो इसी को हम लोग ग्यारह प्लस एक बटा नौ लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, आराम से लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कुछ नहीं रहता है तो प्लस ही रहता है। तो देखिए इसमें क्या करेंगे, पाँच है, यानी कि एक बटा नौ है, यहाँ पे पाँच बटा नौ है, पाँच गुना है, तो इसमें क्या करेंगे, पाँच से गुना करेंगे, तो पाँच से जब गुना करेंगे तो ग्यारह पचे पचपन हो जाएगा, फिर पाँच से करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच बटा नौ परसेंट हो जाएगा। ये तो बड़ा है, ये छोटा है, तो इसलिए यही आंसर हो जाएगा। यदि छोट यह छोटा रहता, यह बड़ा, यह छोटा रहता, यह बड़ा रहता, तो हम लोग फिर से डिवाइड करते हैं, देखते हैं। फिर उसके बाद सात बटा नौ है, तो सात से हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यानी कितना हो जाएगा, ग्यारह सते सतहत्तर हो जाएगा। फिर उसके बाद सात से करेंगे तो सात बटा नौ परसेंट हो जाएगा। ठीक है, ये हमारा आंसर हो गया। फिर उसके बाद में आठ बटा नौ है, तो आठ से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि ग्यारह अठे अट्ठासी हो जाएगा, आठ से करेंगे तो आठ बटा नौ परसेंट हो जाएगा। ठीक है, अब उसके बाद में सात बटा ग्यारह, नौ बटा ग्यारह और दस बटा ग्यारह का आप लोग देखिए वीडियो पॉज करके, फिर उसके बाद में बनाने का कोशिश कीजिए बन रहा है कि नहीं बन रहा है आपसे। जैसे हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे एक बटा ग्यारह का हम लोग, चूंकि सात बटा ग्यारह है तो हम लोग देख लेंगे एक बटा ग्यारह का हम लोग पढ़े हैं, तो एक बटा ग्यारह का कितना वैल्यू होता है, तो एक बटा ग्यारह का वैल्यू होता है नौ पूर्णांक एक बटा ग्यारह परसेंट होता है। ठीक है, यह होता है। तो हम लोग यहाँ पे सात बटा ग्यारह दिया है तो सात से मल्टीप्लाई करेंगे, तो सात से करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो सात नवा तिरसठ हो जाएगा। फिर सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो सात बटा ग्यारह परसेंट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद में नौ बटा ग्यारह है तो नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, नौ नवा इक्यासी हो जाएगा। फिर नौ से करेंगे तो नौ बटा ग्यारह परसेंट हो जाएगा। ठीक है, फिर उसके बाद हम दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, दस नवा नब्बे और दस से कम दस, यानी कि दस बाई ग्यारह परसेंट हो जाएगा। तो इस तरह से आप लोगों को ये सब जुबान पे होना चाहिए, याद होना चाहिए। उसके बाद में है थ्री बटा आठ, यानी कि थ्री बटा आठ है तो एक बटा आठ को हम लोग पढ़े हैं, तो एक बटा आठ का कितना वैल्यू होता है, बारह पूर्णांक एक बटा दो परसेंट होता है एक बटा आठ का वैल्यू। ठीक है, तो इसमें थ्री बाई आठ देख रहे तो तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यानी कि बारह तीन छत्तीस हो गया, और तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन एकम तीन, यानी कि तीन बटा दो परसेंट हुआ। लेकिन ये गलत है, क्यों गलत है, क्योंकि यहाँ पे तीन बटा दो है, ये दो तो छोटा है, तो दो से हम लोग एक बार और डिवाइड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे तीन बटा दो को जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो दो पूर्णांक दो एकम दो, एक पूर्णांक एक बटा दो हो जाएगा, दो एकम दो एक तीन बटा दो, यानी कि वन पूर्णांक एक बटा दो हो जाएगा। तो वन इसमें जुट जाएगा, यानी कि वन जुटेगा तो कितना हो जाएगा, छत्तीस एक सैंतीस, यानी कि हो जाएगा इसका सैंतीस पूर्णांक एक बटा दो परसेंट इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद में आप देख लीजिए पाँच बटा आठ, पाँच बटा पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे माने बारह पूर्णांक एक बटा दो से, क्योंकि एक बटा आठ का वैल्यू बारह पूर्णांक एक बटा दो होता है, तो पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह पच्चे कितना हो जाएगा साठ, फिर पाँच बटा दो हो गया। तो यहाँ पे भी तो हम लोग फिर से हम लोग डिवाइड कर सकते हैं, यानी कि पाँच बटा दो को जब करेंगे तो दो दूनी चार, एक एक एकम दो, यानी कि दो दो पूर्णांक एक बटा दो परसेंट हो जाएगा। तो दो पूर्णांक एक बटा दो को आप जोड़ लीजिए, यानी कि साठ दो बासठ, यानी कि बासठ पूर्णांक एक बटा दो परसेंट इसका वैल्यू हो जाएगा पाँच बटा आठ का। उसके बाद में सात बटा आठ का जब देख ले हैं तो सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा बारह सते चौरासी और सात बाई दो परसेंट हो जाएगा, यानी कि दो से जब सात बटा दो को जब हम लोग फिर से हम डिवाइड करेंगे तो दो तीन छः, तीन पूर्णांक एक बटा दो हो जाएगा। तीन बटा एक बटा दो को जोड़ हम जोड़ेंगे तो चौरासी तीन सतासी पूर्णांक एक बटा दो परसेंट इसका आंसर हो जाएगा। सात बटा आठ का हम लोग देख लिए। उसके बाद में हम लोग देखते हैं अब पाँच बटा सात को देखते हैं, तो एक बटा सात इसमें देखना पड़ेगा। तो एक बटा सात का वैल्यू कितना होता है, चौदह पूर्णांक दो बटा सात परसेंट होता है, ठीक है। तो अब पाँच बटा सात करना है तो पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा चौदह पचे सत्तर, और उसके बाद में पाँच दूनी दस बाई सात, यानी कि अब फिर इसको हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। तो दस बटा सात को जब करेंगे तो सात एकम सात, एक पूर्णांक तीन बटा सात हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग जोड़ देंगे, सत्तर एक इकहत्तर हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा हो गया आपका इकहत्तर पूर्णांक तीन बटा ये सात परसेंट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में चार बटा सात, फिर चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो जब चार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा चौदह चौका छप्पन हो जाएगा, फिर चार दूनी आठ बाई सात परसेंट हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा जब हम लोग एक बार और डिवाइड करेंगे सात एकम सात, यानी कि आठ बटा सात को जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा सात एकम सात, एक पूर्णांक एक बटा सात हो जाएगा। इसको हम लोग जोड़ देंगे तो छप्पन एक संतावन हो जाएगा, यानी कि संतावन पूर्णांक एक बटा सात परसेंट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में है छः बटा सात, छः बटा सात को जब हम लोग छः से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा चौदह छक चौरासी हो जाएगा, फिर छः से करेंगे तो छः दूनी बारह बाई बारह बाई सात परसेंट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से बारह बटा सात को जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो सात एकम सात, एक पूर्णांक पाँच बटा सात हो जाएगा, फिर चौरासी एक पचासी, यानी कि पचासी पूर्णांक पाँच बटा सात परसेंट हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं पाँच बटा छः को, तो पाँच बटा छः को देखने के लिए एक बटा छः को देखना पड़ेगा। तो एक बटा छः का वैल्यू कितना होता है सिक्सटीन पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट हो जाता है। अब इसको हम लोग पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा सोलह पच्चीस अस्सी हो जाएगा, और पाँच से करेंगे तो पाँच दूनी दस बाई तीन परसेंट हो जाएगा, यानी कि फिर दस बटा तीन को करेंगे तो कितना हो जाएगा दस बटा तीन का वैल्यू हो जाता है आपका तीन तिहाई नौ, दस बटा तीन का वैल्यू होता है ना, तीन तिहाई नौ, तीन पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट हो जाएगा, ठीक है।
परसेंट या तीन पूर्णांक एक बटा तीन हम लोग लिख देंगे, तो यानी कि अस्सी तीन तिरासी हो जाएगा, तिरासी पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट हो जाएगा, ठीक है। अब पाँच बटा बारह, सात बटा बारह और ग्यारह बटा बारह को देख लेते हैं। तो इसके लिए हम लोग को देखना पड़ेगा क्या एक बटा बारह का वैल्यू कितना होता है। तो एक बटा बारह का जो वैल्यू होता है वह होता है आठ पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट होता है, ठीक है। तो आठ से हम लोग यहाँ पे पाँच बटा बारह दिया हुआ है, तो पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे, तो पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, पन बटे चालीस हो जाएगा और पाँच पूर्णांक पाँच बटा तीन परसेंट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे तो डिवाइड होगा, यानी कि पाँच बटा तीन का वैल्यू कितना हो जाएगा, तीन एकम तीन, यहाँ पे देख लेते हैं, देखिए पाँच बटा तीन का वैल्यू कितना हो जाएगा, तीन एकम तीन, एक पूर्णांक दो बटा तीन हो जाएगा और इसको हम लोग जोड़ देंगे, यानी कि चालीस एक इकतालीस, यानी कि कितना हो जाएगा आपका इकतालीस पूर्णांक इकतालीस पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट हो जाएगा, यही ना होगा, पाँच बटा वैल्यू हो जाए इकतालीस पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट हो जाएगा, ठीक है। अब सात बटा बारह करेंगे तो सात से हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यानी कि सत बटे कितना हो जाएगा छप्पन, फिर सात बाई तीन परसेंट। यहाँ पे भी सात बटा तीन को देख लीजिए, तो सात बटा तीन को जब हम लोग करेंगे तो तीन दूनी छः, दो पूर्णांक एक बटा तीन हो जाएगा, ठीक है। तो दो बटा तीन, दो पूर्णांक एक बटा तीन को जोड़ देंगे तो छप्पन दो कितना हो जाएगा अंठावन, यानी कि अंठावन पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद में ग्यारह बटा बारह को देखते हैं, तो ग्यारह से हम लोग फिर से मल्टीप्लाई करेंगे तो यानी कि कितना हो जाएगा ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह बाई तीन परसेंट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे फिर ग्यारह बटा तीन को हम लोग देख लेते हैं, ग्यारह बटा तीन को करेंगे तो तीन तीन नौ, यानी कि तीन पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट तीन हो जाएगा, मतलब तीन तीन नौ दो ग्यारह बटा तीन, यानी कि अब इसको हम लोग जोड़ देंगे, यानी कि अट्ठासी तीन कितना हो जाएगा, अट्ठासी दो नब्बे एक इक्यानवे, इक्यानवे पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट हो जाएगा। इस तरह से हम लोग देख लिए। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है बीस नंबर क्वेश्चन, पाँच बटा चौदह, ग्यारह बटा चौदह। इसके लिए हम लोग को क्या पढ़ना करना पड़ेगा, नीचे देखते हैं चौदह है तो एक, एक, एक बटा चौदह को हम लोग देख लेते हैं। तो एक बटा चौदह हम लोगों ने क्या पढ़ा था, तो एक बटा चौदह का जो वैल्यू था वह था आपका सात पूर्णांक एक बटा कितना था, सात परसेंट था, ठीक है। यह हमारा एक बटा चौदह का वैल्यू था। तो अभी इसको हम लोग क्या करेंगे, पाँच बटा चौदह से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे। तो पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच सौ पैंतीस और पाँच बटा सात परसेंट हो जाएगा। यह यह अब डिवाइड करने का जरूरत नहीं है क्योंकि यह सात तो बड़ा है और पाँच छोटा है, तो यही हमारा इसका आंसर हो जाएगा। अब ग्यारह से करेंगे, ग्यारह बटा चौदह है तो कितना हो जाएगा, ग्यारह सत्तर सतहत्तर, ग्यारह बटा सात परसेंट, ये यह तो करना पड़ेगा। ग्यारह बटा सात का कितना हो जाएगा, सात एकम सात, एक पूर्णांक चार बाई सात हो जाएगा। अब एक पूर्णांक चार बटा सात को जोड़ देते हैं तो सतहत्तर एक अठहत्तर हो जाएगा, यानी कि कितना हो गया आपका अठहत्तर पूर्णांक चार बटा सात परसेंट हो जाएगा, ठीक है।
अब हम लोग देख लेते हैं, यहाँ पे सात बटा पंद्रह दिया हुआ है तो एक बटा पंद्रह को हम लोग देखेंगे। एक बटा पंद्रह का मतलब कितना हो जाता है आपका बताइए, छः पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं सात बटा पंद्रह, तो सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो सात छः बयालीस हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा सात दूनी चौदह, यानी कि चौदह बटा तीन परसेंट हो जाएगा, ठीक है। अब चौदह बटा तीन को जब हम लोग देखेंगे तो तीन चौका बारह, चार पूर्णांक दो बटा तीन हो जाएगा, ठीक है, चार पूर्णांक दो बटा तीन हो जाएगा यहाँ पे। तो इसको हम लोग कर देंगे तो बयालीस चार कितना हो जाएगा, छियालीस हो जाएगा, ठीक है। तो छियालीस पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट हो जाएगा, ठीक है, छियालीस पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट हो जाएगा इसका आंसर। अब आठ बटा पंद्रह को निकालना है तो आठ बटा पंद्रह का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो आठ से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो आठ से करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ छक अड़तालीस हो जाएगा, यहाँ पे आठ दूनी सोलह बटा तीन परसेंट हो जाएगा। अब सोलह बटा तीन को जब हम लोग करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन पच्चीस पंद्रह, पाँच पूर्णांक एक बटा तीन हो जाएगा। तो इसको हम लोग जोड़ लेते हैं, अड़तालीस पाँच कितना हो जाएगा, तिरपन, यानी कि तीन तिरपन पूर्णांक कितना हो जाएगा, एक बटा तीन परसेंट हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोगों ने देख लिया कि कोई भी परसेंटेज वैल्यू जब दिया रहे तो उसका जो है मल्टीप्लाई करके कैसे हम लोग निकाल सकते हैं, इसका ये काफ़ी बेसिक है और इसका यूज जो है आने वाले क्वेश्चन में काफ़ी होगा, तो इसीलिए आप लोग इसे देखिए और सीखने का प्रयास कीजिए। उसके बाद में एक और कॉन्सेप्ट को हम लोग देख लेते हैं, जैसे यहाँ पे सिंप्लीफाई करना है, इसका भी काफ़ी यूज होता है कॉन्सेप्ट में। जैसे मान लीजिए कि हंड्रेड में से यदि आपको तेईस पूर्णांक एक बटा ग्यारह को मतलब माइनस करना है तो कैसे करेंगे, तो इसमें क्या करते हैं, यहाँ पे जब इस तरह से फ्रैक्शन में जब दिया रहे तो यहाँ पे तेईस है ना, तो हंड्रेड में तेईस न घटाकर चौबीस घटा लेते हैं, तो हंड्रेड में से चौबीस घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, छिहत्तर हो जाएगा। उसके बाद में क्या करते हैं, ग्यारह में से एक घटा लेते हैं, यानी कि दस बाई ग्यारह इसका आंसर हो जाएगा। एक बार और समझ लीजिए, जब यहाँ पे कोई भी हंड्रेड में से घटाना हो या किसी में से भी घटाना हो और यहाँ पे फ्रैक्शन में हो, तो यहाँ पे अगर तेईस दिया है तो एक बढ़ा देंगे, यानी कि चौबीस हो जाएगा। तो हंड्रेड में से चौबीस गया छिहत्तर हो गया, और ग्यारह से एक घटा देंगे तो दस बाई ग्यारह हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी फ्रैक्शन है तो सत्रह में से तीन घटाना है तो सत्रह में से तीन न घटाकर सत्रह में से चार घटाएंगे, तो सत्रह में से चार जब घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। और यहाँ पे क्या है, नौ है, तो सत्रह सत्रह माइनस नौ इक्वल टू आठ, आठ बाई सत्रह हमारा आंसर हो जाएगा। फिर उसके बाद में देखिए नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट है आपका पाँच सौ। पाँच सौ में से ग्यारह घटाना है तो पाँच सौ में से हम बारह घटा लेंगे, तो पाँच सौ में से बारह घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, चार सौ अट्ठासी हो जाएगा। यहाँ पे इक्कीस में से एक घटा देंगे, यानी कि बीस बाई बीस बाई इक्कीस हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में हमको निकालना है उनतीस में से छः घटाना है, तो उनतीस में से जब हम लोग छः घटाएंगे तो छः ना घटा के सात घटाएंगे, यानी कि हो जाएगा हमारा उनतीस में से जब सात घटाएंगे तो बाईस हो जाएगा। और यहाँ पे संतानवे में से जब हम लोग इक्यावन घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, संतावन संतानवे में से जब हम लोग इक्यावन घटाएंगे तो यह हो जाएगा हमारा छियालीस, छियालीस बाई संतानवे हमारा यह आंसर हो जाएगा, ठीक है।
उसके बाद में तीस में से जब हम लोग को एक घटाना है तो कितना हो जाएगा, तीस में से दो घटाएंगे, एक न घटाकर तीस में से जब हम लोग दो घटाएंगे तो कितना हो जाएगा अट्ठाईस। यहाँ पे उन्नीस में से पाँच घटाएंगे तो कितना हो जाएगा चौदह बटा उन्नीस हमारा आंसर हो जाएगा। फिर बीस में से पाँच घटाना है तो बीस में से पाँच न घटा के छः घटाएंगे तो बीस में से छः घटाएंगे तो कितना हो जाएगा चौदह, और चालीस में से ग्यारह जब घटाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका उनतीस बाई चालीस हमारा आंसर हो जाएगा। फिर उसी तरह से एक हज़ार में से जब हम लोग उन्नीस न घटा के बीस घटाएंगे तो एक हज़ार में से जब हम लोग बीस घटाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका नौ सौ अस्सी होगा, ठीक है, नौ सौ अस्सी होगा। और फिर उसके बाद में इकतालीस में से चालीस घटाएंगे तो एक बाई इकतालीस हमारा आंसर हो जाएगा। इस तरह से हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग देख लेते हैं कि यदि चार परसेंट का मान एक बटा पच्चीस है, चार परसेंट का वैल्यू तो एक पर, एक बटा पच्चीस होता ही है, तो हम लोग को बत्तीस परसेंट निकालना है। तो देखिए चार परसेंट है तो कितना गुना है, तो चार अट्ठे बत्तीस यानी कि आठ गुना है, तो यह भी आठ गुना हो जाएगा, यानी कि बत्तीस परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा आठ बटा पच्चीस हो जाएगा। इस तरह से हम लोग हमेशा याद रखेंगे। फिर अड़तालीस है तो उसी तरह से चार परसेंट का, चार परसेंट से कितना गुना है तो बारह चौका अड़तालीस, बारह गुना है, तो बारह गुना है तो चार परसेंट का वैल्यू एक बटा पच्चीस है तो बारह गुना करेंगे तो यानी कि बारह बटा पच्चीस इसका आंसर हो जाएगा। उसी तरह से यहाँ पे देख लेते हैं पाँच परसेंट का वैल्यू कितना है एक बटा बीस है, तो पैंसठ परसेंट का कितना होगा, तो यह कितना गुना है तेरह गुना है, तो माने तेरह पच्चीस पैंसठ, तो यह भी हो जाएगा तेरह बटा बीस हो जाएगा इसका आंसर। फिर पंद्रह परसेंट है तो यह कितना गुना है तीन गुना है, पाँच तीन पंद्रह, तो यह कितना हो जाएगा थ्री बटा बीस हो जाएगा। तो इस तरह से आज हम लोग इतना ही रखते हैं। आगे वाले आने वाले क्लास में हम लोग कुछ और कॉन्सेप्ट को देखेंगे और उसके बाद में हम लोग लैंग्वेज प्रॉब्लम की तरफ जाएंगे। आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिए और सबको बोलिए सब्सक्राइब करने के लिए। यहाँ पे मैथ से मैथ के जितने भी कॉन्सेप्ट हो, हो सकते हैं सभी यहाँ पे बताया जाएगा। आज से हम लोग परसेंटेज शुरू कर दिए हैं, आने वाले क्लासेज में आपको और भी वीडियो देखने को मिलेंगे यहाँ पे। Thank you, thank you very much.